REET पेपर लीक मामले में बुधवार को एसओजी ने बड़ा खुलासा किया है। REET का पेपर जयपुर से शिक्षा संकुल के स्ट्रांग रूम से लीक हुआ था। भजन लाल से पूछताछ के बाद एसओजी ने दो आरोपियों को गिरफ़्तार किया है। अब तक एसओजी इस पूरे मामले में 35 लोगों को गिरफ़्तार कर चुकी है। एडीजी एसओजी अशोक राठौड़ ने बताया कि REET पेपर लीक के मामले में दो लोगों को गिरफ़्तार किया गया है। एसओजी ने भजन लाल से पूछताछ के बाद उदाराम बिश्नोई निवासी जालौर व रामकृपाल मीणा निवासी जगन्नाथपुरी को गिरफ़्तार किया गया है। जाँच में पता लगा है कि भजन लाल को उदाराम ने REET पेपर दिया था। यह दोनों जालोर में एक ही गाँव के रहने वाले हैं। भजन लाल ने पेपर मिलने के बाद कई लोगों को बांट दिया। एसओजी को पूछताछ में पता लगा कि उदाराम को रामकृपाल मीणा ने जयपुर में पेपर दिया था। परीक्षा से पहले REET पेपर जयपुर में शिक्षा संकुल के स्ट्रांग रूम में रखा हुआ था। वहाँ से पेपर को रामकृपाल मीणा ने लीक किया था। रामकृपाल मीणा जयपुर में शिवशक्ति पब्लिक स्कूल चलाता है। अब एसओजी स्ट्रांग रूम से पेपर देने वाले के बारे में पूछताछ कर रही है। भजन लाल के बाद एसओजी उदाराम व रामकृपाल मीणा से पूछताछ में कई बात सामने आना बाकी है। एसओजी की टीम अब तक Prithvilal Meena, Battilal Meena, Dilkhush, head constable Yaduveer Singh, constable Devendra Singh, Digambar Singh, Paramveer Singh, Seema, Lakshmi, Usha, Manisha, Ashish सहित 35 से ज़्यादा लोगों को गिरफ़्तार कर चुकी।